गाउं का बिजनस शेहरों में मचा रहा है धूं वैसे इस ओयल मिल्क को गाउं का बिजनस माना जाता है क्योंकि वहाँ पर कच्चा माल आसानी से मिल जाता है और पास के मार्केट में बिग भी जाता है यदि small scale पर oil milk आप business शुरू करना चाहते हैं तो आपको केवल मशीनों और power की जरूरत होती है सस्ता कच्चा माल आपको गाउं में किसानों से मिल जाएगा आसपास की market में तैयार तेल बेशने से आपको अच्छा लाब मिल सकता है क्योंकि आपको transportation में अधिक पैसा नहीं खर्चना होगा Small business में आपको manpower भी अधिक नहीं लगेगी वैसे भी गाउं में manpower शेहरों की अपेक्षा सस्ता मिल सकता है गाउं में oil मिल लगाने के लिए 200 से 200 स्क्वेर फीट की जगा की जगा की ज़रूरत है यदि ये जगा आपके पास है तो लागत और भी कम हो जाएगी Small scale के अलावा medium और large scale के oil मिल के लिए इससे ज़ादा जगा की जगा की ज़रूरत पढ़ सकती है शेहरों और गाउं के oil मिल में क्या होता है अंतर बदलते जमाने के साथ शेहरों में जैसे जैसे आवादी बढ़ रही है वैसे वैसे प्रतेग चीज़ की demand भी बढ़ रही है इसमें खाने वाला सरसों, मुंफली, सोयाबीन का तेल भी शामिल है इसकी demand को देखते हुए शेहरों में भी oil מिल का business लाबकारी साबित हो रहा है गाउं और शेहरों के oil मिल में फरके है कि गाउं में जहाँ चोटा plant लगाया जाता है वहीं शेहरों में medium और बड़ा plant लगाया जाता है क्योंकि यहाँ का business area बड़ा होता है डिमांड अधिक होती है इससे अच्छा मुनाफ़ा मिलता है लेकिन इसमें लागत भी अधिक लगानी पड़ती है ओयल मिल्क को लगाने से पहले ये सूचना होगा कि आप किस तरह के तेल का बिजनस करना चाहते हैं जबकि हाई लेवल के बिजनस के लिए और्टोमेटिक प्लांट खरीवने से आपको सभी प्रकार के तेल निकालने की सुविधा मिल जाती है किस लेवल का बिजनस करना चाहेंगे आप? उत्पादन के नजरिये से तीन तरह का ओयल मिल उद्द्योग होता है इसमें पहरे तरह के उद्द्योग को स्मॉल स्केल इंडस्ट्री कहते हैं इसमें जो बिजनसमें 5-10 मिट्रिक टन तेल रोजाना उत्पादन करना चाहते हैं वो इस तरह का बिजनस स्टार्ट करते हैं इसके बाद इससे थोड़ा बड़ा बिजनस जो करना चाते हैं उनके लिए मेडियम स्केल इंडस्ट्री इस तरह की इंडस्ट्री में बिजनस्मेन 10 से 50 मिट्रिक तन तेल का उत्पादन रोजाना करना चाता है इसके बाद लार्ज स्केल इंडस्ट्री आती है इसमें रोजाना पचास मिट्रिक टन से अधिक तेल का उत्पार दंकिया जा सकता है आपको तीन श्ट्रेडियों में से एक को चुनना है इस तरह के बिजनस की लागत और अन्य व्याय को देखते हुए आप अपने बजट के हिसाब से चुन सकते हैं साती राजी के उद्योग भी भाग में अपनी फुर्म का दर्ज़ कराएं यदि आप चाहते हैं तो आपकी मिल्क के नाम को दूसरा को इस्तेमाल ना करें तो आपको जिने एक्सपेलर और फिल्टर कहा जाता है लेकिन बड़े उद्योग के लिए इसके लावा कई अन्य मशीनों की भी जरूरत होती है आपको स्कुरू, एक्सपेलर, कुकर, एंड, फिल्चर प्रेस, प्लंगर, पंप और फिल्टर, क्लॉथ के साथ ओएल को स्टोर करने वाले स्टोरिज टैंक, वजन करने वाली एलेक्टरॉनिक मशीन, सील करने के लिए सीलिंग मशीन, बॉक्स स्टेंपिंग मशीनों को खरीदना होगा यदि आप ऑटोमेटिक मशीन खरीते हैं, तो आपको सभी तरह की सुविदा एक साथ मिल सकती है आप semi-automatic का भी इस्तेमाल अपनी oil mill में कर सकते हैं इन मशीनों को चलाने के लिए आपको 15 किलो वाट से 20 होर्स पावर की मोटर की ज़रूरत होती है कई चड़नों की प्रोसेस के बाद निकलता है शुद तेल किस तरह से करें तेल की सप्लाई oil mill से तेल का प्रोडक्शन शुरू होने के बाद इसकी सप्लाई की विवस्ता करनी होगी oil mill के पास नजदीकी थोक मारकेट या retail shop को टारगेट करके अपना प्रोडक्शन बेशना शुरू करना होगा wholesale dealers को oil supply करने का लाब ये होगा कि उन्हें आप भारी मात्रा में oil बेच सकते हैं इसके लिए आपको भागदौर नहीं करनी होगी wholesalers को supply करने के लिए आपको कंस्टर की parking सबसे अधिक सूथ करेगी retail shop में तेल बेशने के लिए आपको कड़ी मेहनत करनी होगी और उसके लिए आपको marketing team भी रखनी होगी oil mill में कितनी लागत की होती है जरूरत अब आईए विचार करते हैं oil mill में लगने वाली लागत की वैसे small scale business industry में 2-3 लाग रुपे की लागत आती है इसके अलावा manpower अलग से रखना होगा इसके बाद medium scale वाले oil mill में खर्चे आपके ऊपर ने भर करते हैं इसके लिए थोड़ी जगा machine आधी पर अधी खर्चा होता है raw material भी अधिक store करना होता है इस medium scale के business में से 7-10 लाग रुपे की लागत आईगी यहाँ पर एक बात यह है कि small scale पर business शुरू करने के लिए आपको कुछ जादा workers के अवशक्ता हो सकती है लेकिन जैसे जैसे आप automatic plant की और बढ़ते हैं वैसे वैसे आपको कम से कम workers की ज़रूरत होगी automatic plant यदि आप 24 घंटे चलाते हैं आपको तीन शिफ्टों में काम करने वाले दो-दो trained व्यक्तियों की ज़रूरत होती है जब आप कोई बड़ा कार शुरू करते हैं तो उसमें अधिक से अधिक काम करने वालों के अवशक्ता भी होती है ऐसे में एक समस्य ये होती है कि कैसे काम करने वाले करमचारियों को ठीक से समय पर काम करवाए कैसे उनकी जमेदारियां बाटे, कैसे उन पर अपनी नज़र रखे